Praise the Lord. जय मसीह की दोस्तों, मैं आप सबों को इस come to Jesus चैनल में आप सबों को खुशी के साथ स्वागत करता हूँ। आप सबका स्वागत है। आज के इस नए दिन के लिए भी हम परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे। आइए हम आज की कहानी को हम लोग सुनेंगे। आज का कहानी है नमक का खंबा। ये कहानी का टाइटल है नमक का खंबा। इस विषय को सुनते ही आप जान गए होंगे कि आज किस विषय के बारे में, किन के बारे में आज हम लोग सुनने वाले हैं। तो दोस्तों, आज की कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप में कोई नए हैं तो कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको अगला वीडियो जब हम डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिले, आप सब लोग हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। तो आइए आज हम आज की कहानी हम लोग शुरू करेंगे। नमक का खंबा। क्या आपको इब्राहिम के भाई का बेटा लूत याद है? लूत और उसका परिवार इब्राहिम के साथ ही कनान देश कनान देश में रहता था। एक दिन इब्राहिम ने लूत से कहा, हम दोनों के पास बहुत सारे जानवर हो गए हैं और यहाँ सबके चरने के लिए जगह काफ़ी नहीं है, तो क्यों ना हम अलग-अलग रहें। तुम अपने लिए जगह चुन लो, जिस तरफ तुम जाओगे मैं उसकी दूसरी तरफ चला जाऊंगा। लूत ने अपने चारों तरफ की ज़मीन पर नज़र दौड़ाई। उसने देखा कि यरदन नदी के पास का इलाका बहुत ही बढ़िया है। वहाँ उसके जानवरों के लिए पानी और हरी घास की कोई कमी नहीं थी। इसलिए लूत अपने परिवार और जानवरों को लेकर वहाँ रहने चला गया। आखिर में वे सदोम नामक के एक शहर में रहने लगे। लूत तो अच्छा आदमी था, मगर सदोम में रहने वाले लोग बहुत बुरे थे। उनकी गंदी हरकतें देखकर उसे बहुत खराब लगता था। परमेश्वर भी सदोम के लोगों के बुरे कामों से परेशान था, इसलिए उसने ठान लिया कि वह सदोम और उसके पास वाले शहर अमोरा को नाश कर देगा, क्योंकि अमोरा के लोग भी बुरे काम करते थे। परमेश्वर ने दो स्वर्गदूतों को लूत के पास भेजा ताकि वे लूत को लूत को बता सके और उसे नाश होने से बचा सके। स्वर्गदूतों ने लूत के पास आकर कहा, जल्दी करो, अपनी पत्नी और दोनों बेटियों को लेकर यहाँ से निकल जाओ। मगर लूत और उसका परिवार वहां से निकलने में देरी कर रहा था, इसीलिए स्वर्गदूतों ने उनका हाथ पकड़ा और उन्हें शहर से बाहर ले गए। फिर एक स्वर्गदूत ने उनसे कहा, भागो और पीछे मुड़कर मत देखना, उधर पहाड़ों की तरफ भाग जाओ ताकि तुम इस शहर के साथ नाश होने से बच जाओ।
लूत और उसकी बेटियों ने स्वर्गदूतों की बात मानी और सदोम से दूर भाग गए। वे एक पल के लिए भी नहीं रुके, ना ही उन्होंने पीछे मुड़कर देखा। मगर लूत की पत्नी ने स्वर्गदूत की बात नहीं मानी। वे लोग सदोम से थोड़ी ही दूर आए थे कि लूत की पत्नी रुक गई और पीछे मुड़कर देखने लगी। उसे अपना घर और अपने घर में रखी चीजें बहुत प्यारी थी, लेकिन जैसे ही उसने पीछे मुड़कर देखा वह नमक का खंबा बन गई। क्या आप उस खंबे को तस्वीर में देख सकते हैं? इस कहानी से हमें एक अच्छा सबक सीखने को मिलता है, वह यह कि परमेश्वर सिर्फ उन लोगों को बचाता है जो उसकी बात मानते हैं। जो लोग परमेश्वर की बात नहीं मानते उन्हें अपनी जान गंवानी पड़ती है। हाँ मेरे प्रियो, हम इस कहानी से बहुत एक अच्छा सबक सीख रहे हैं। जब परमेश्वर का बात मानते हैं तब हम बचते हैं, सुरक्षित रहते हैं। अगर परमेश्वर के बातों का उल्लंघन करेंगे तो हम अपने जान को गंवाना पड़ता है। इसलिए फैसला हमारे हाथ में है। परमेश्वर हमें स्वतंत्र दिया है और परमेश्वर का कहना है कि तुम मेरे बातों में रहो ताकि तुम सुरक्षित रहो। अगर हम परमेश्वर के बात के विरोध में जा रहे हैं तो हमें उसका भुगतना पड़ेगा। जैसे लूत की पत्नी पीछे मुड़कर देख दिया, जबकि स्वर्गदूतों ने कहा था कि पीछे मुड़कर नहीं देखना, लेकिन इसने पीछे मुड़कर देख दिया और नमक का खंबा बन गई, अपना जान गंवा दिया। वैसे अगर हम परमेश्वर का बात का उल्लंघन करेंगे, परमेश्वर के विरोध में करेंगे, तो हमको भी जान गंवाना पड़ेगा। इसीलिए परमेश्वर के वचन में रहेंगे, परमेश्वर के बातों को मानेंगे और सुरक्षित रहेंगे। प्रभु इस कहानी के द्वारा, बाइबल वचन के द्वारा आप सबों को बहुत ऐसे ब्लेस करे। एक और नए वीडियो में हम लोग जल्दी से मिलने वाले हैं, तो आइए हम लोग प्रार्थना करेंगे। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं आसमानी बाप। स्वर्गीय पिता, हम आपके चरणों में आते हैं, सभी मेरे भाई बहनों को आपके पास लाते हैं प्रभु। सबों को ब्लेस करना, आपके वचनों से ब्लेस करना प्रभु जी। आपके वचनों से आप उनसे बात किया, धन्यवाद परमेश्वर। हम सबसे सहायता की, सहायता कर प्रभु की हम आपके बातों को माने और सुरक्षित रहे। परमेश्वर, जैसे लूत और उसकी बेटियों ने आपका बात माना और बच गए, लेकिन लूत की पत्नी आपका बात नहीं माना, वो अपना जान गवा दिया। प्रभु जी, आपके वचन के अनुसार जीने के लिए और बचे रहने के लिए हमें सहायता कर। इन सभी मेरे भाई बहनों को ब्लेस करना प्रभु जी। आज का दिन हम सब के लिए आशीष का कारण बना देना। जो भी काम करने जा रहे हैं, जो भी पढ़ाई, बिजनेस, सेवकाई करने जा रहे हैं, मेरे भाई बहनों को ब्लेस करना, उनके काम में, सेवकाई में आशीष करना। आज सारा दिन आपके उपस्थिति में, आपके भय भक्ति में, आपके प्रार्थना में, आपके आराधना में बिताने के लिए वो प्रभु जी जहाँ कहीं भी जाए आपका गाना गुनगुनाते रहने के लिए, आपके आप में लवलीन रहने के लिए सहायता कर। सारी महिमा आपको देते हैं यीशु मसीह के नाम से मांगते पिता, सुन और ग्रहण कर, आमीन। प्रभु आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। ऐसे लगातार जुड़े रहिएगा, हम बाइबल की कहानियों को आप तक पहुंचाते रहेंगे। मिलकर हम प्रभु में आगे बढ़ते रहेंगे। प्रभु आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। जल्दी से मिलेंगे। God bless you.